जो हमेशा पहले मार्केट में लोगों को डर भी रहता था कि थोड़ा इम्बैलेंस्ड है कि भाई हम कंप्लीटली फॉरेन इन्वेस्टर्स पर डिपेंडेंट है, लेकिन पिछले दो सालों से जो बड़ा बदलाव आया है, चाहे कोविड की वजह से समझ लें, कुछ भी समझ लें, अब लोग इस तरफ आए हैं और इन्वेस्टर्स काफी बड़े हैं। क्या लगता है आपको, क्या अगले 25 सालों में ये बड़ा गेम चेंजर होगा कि इंडिया, हमारे मार्केट हमारे निवेशकों के दम पर चलेंगे, न कि फॉरेन इन्वेस्टर्स के दम पर?
सो, ऐसा नहीं है कि हमें फॉरेन निवेश नहीं चाहिए, हमें चाहिए और पूरे विश्व के लिए भी ये जरूरी है कि जहां पर ग्रोथ ज्यादा हो तो पैसा वहीं आना है।
हम्म राइट
बाकी देशों के तुलना में अगर ग्रोथ की पोटेंशियल हमारे यहाँ ज्यादा है तो पूरे विश्व के निवेशक हमारे यहाँ भी निवेश करेंगे। पर यहाँ का जो पैसा था, जो यहाँ की जो बचत थी, वो बाजार में नहीं आ रहा था इतने साल तक। अभी हमने जो ट्रेंड चेंज होते हुए देखा है, म्यूचुअल फंड सही है, लोगों को समझने लगा है।
हम्म
पिछले साल जब हमने करीब एक डेढ़ साल पहले बात करी तो करीब ढाई करोड़ के आसपास निवेशक थे, अभी वो साढ़े तीन करोड़ निवेशक हुए हैं, करीब एक करोड़ से ज्यादा निवेशक एक साल में जुड़े हैं। डीमैट अकाउंट देखो तो आप इतने ज्यादा खुले हैं। तो पूंजी बाजारों के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ गया है। लोगों को लग रहा है कि अगर लंबे समय में पैसा ज्यादा बनाना है, इन्फ्लेशन को बीट करना है, तो ये एक तरीका है। और म्यूचुअल फंड एक बहुत ही सीधा, एक अच्छा सरल तरीका है जहां पर आप डिसिप्लिन के साथ एक एसआईपी चालू कर दी, बैंक में मैंडेट दे दिया, पैसा कटता जा रहा है और धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी ताकत हमारी बन जाएगी। आप सोचो अगर तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी में बीस प्रतिशत हमारी अगर सेविंग्स रेट हो, 500-600 बिलियन डॉलर हर साल का देश के निवेशक ही हमारे यहाँ लगा सकते हैं, तो वो over a period of time कितना बढ़ता चला जाएगा।
हम्म हमें भी बाहर जाकर पैसा लगाना पड़ेगा ऐसा लगता है, वो सिचुएशन आ सकती है।
नहीं, बिल्कुल सही सही, सही बोला। जब एक देश की अर्थव्यवस्था इतनी बड़ी बन जाएगी, हमारा निवेश का पूल जब इतना बड़ा बन जाएगा, तो यहीं के निवेशक विश्व के कई, जब 25 साल बाद जब हम बहुत बड़े बन जाएंगे तो हम देखेंगे और कहाँ संभावनाएं हैं, वहां भी निवेश करेंगे।
<laughs> जी। हम्म दूसरे मार्केट कहेंगे भारत के FIIs आए हैं।
आज भारत के निवेशक आए निवेश करने, बिल्कुल सही है।
<laughs> बिल्कुल जी
और ये बड़ी बात नहीं है। 25 साल में अगर आप पिछले 25 साल भी देखोगे हम कहाँ थे और आज कहाँ आ गए, अगले 25 साल में यहाँ से बढ़ना ही है।
जी क्या कुछ बड़ा बदलेगा देश में अगले 25 सालों में, आपको क्या लगता है?
नहीं, बहुत कुछ। हमसे अगर करीब 200-250 साल पहले का इतिहास देखें तो सदियों तक हम विश्व की बड़ी अर्थव्यवस्था में रहे। हम करीब करीब उस समय ऐसा कोई जीडीपी कैलकुलेट नहीं होती थी, पर ऐसा मानना है कि करीब 25-30% ग्लोबल जीडीपी खाली भारत की थी, 25-30%।
हम्म
हम वाणिज्य के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में विश्व में बहुत बड़ी ताकत थे, बहुत बड़ी ताकत थे सैकड़ों हजारों साल तक। ये गुलामी के हमारे कुछ साल, कुछ दशक या कुछ सदियां निकली, बट वापस अभी परिवर्तन हुआ है।
हम्म
उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिली। सही मायने में देखें तो इकोनॉमिक आज़ादी शायद उन्नीस सौ इक्यानवे से चालू हुई, जब जब रिफॉर्म चालू है, वैश्वीकरण हुआ, उदारीकरण हुआ।
रिफॉर्म्स शुरू हैं। हम्म हम्म
2014 में एक बड़ी चीज हुई है, वह जनधन योजना, आधार और मोबाइल फोन, वो जो एक जैम ट्रिनिटी बनी, उसकी वजह से 100 करोड़ भारतीय, सवा सौ करोड़ भारतीय एक, एक मेन स्ट्रीम फाइनेंस से जुड़ गए।
हम्म
और अभी अगर हम सोचें आगे जाकर के तो एक जन निवेश, एक योजना नहीं कहूंगा, पर एक जन निवेश का एक जो एक मुहिम चालू हुई है, इसमें धीरे धीरे जब देश का पैसा हमारे यहाँ आएगा पूंजी बाजारों में, वहां से हम उद्योग और व्यापार में वो पैसा लगाएंगे, वो लोग जो ग्रोथ करेंगे, जॉब्स क्रिएट करेंगे तो इनकम बढ़ेगी, वापस इनकम बढ़ेगी तो लोग और निवेश करेंगे, निवेश करेंगे तो और उद्योग और व्यापार बढ़ेंगे, तो ये एक वर्चुअस साइकिल हमारा बन सकता है।
हाँ, अभियान। हम्म हम्म यानी कि बहुत कुछ बेहतर होने वाला है।